हेलो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स चलते हैं, आज आपको कैप के साथ मिलते हैं। तो हम ये पोशाक बनाए हुए हैं पाँच से छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए। तो पोशाक हमने दो कलर में बनाई है, रानी कलर है और ग्रीन कलर है। जैसे हमने पोशाक को बनाया है सेम उसी तरीके से हम आपको कैप भी बना के बताएँगे। तो ये हमारी कैप और पोशाक एक से हो जाएँगे दोनों तो सेम हमारी पूरी ड्रेस बन के कंप्लीट हो जाएगी। तो इसको बनाना बहुत ही जी, बहुत ही आसान है और कम समय में भी बन जाती है। तो देखिए ड्रेस जो हमने बनाई है, दो कलर में बनाई है, रानी कलर और ग्रीन कलर। तो कैप को भी हमने यहाँ पे दो कलर से बनाना है। <coughs> पाँच से छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए। दस नंबर की सिलाई हमने जो ड्रेस बनाई है उसमें यूज़ की है और दस नंबर की सिलाई ही हम ये कैप में यूज़ करेंगे। तो कुछ कैप हमने थोड़ा देखिए बना लिया है और आगे बनाना बाकी है। तो आपको हम पहले सिलाई से ही बना के बताएँगे किस तरीके से इस कैप को बनाना है। जैसे ड्रेस को बनाया है सेम उसी तरीके से कैप को उसी कलर से उसी डिज़ाइन में बनाना है। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको ये कैप कैसी लगी। आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिएगा, ये हमारी पहली सिलाई है, मान लीजिएगा। हमने यहाँ पे बारह फंदे डाले हैं। टोटल बारह फंदों में हम ये आपको सुंदर सी प्यारी सी कैप बना के बताएँगे। तो दो, चार, छः, आठ, दस, बारह बारह फंदे हैं। तो ये हमारी पहली सिलाई है, जैसे ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागे को अपनी तरफ़ करेंगे। सभी फंदों को उल्टा उल्टा बनाएँगे, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाना है। देखिएगा, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना लिया। लास्ट का फंदा जो है, इसको सीधा बनाएँगे इस तरीके से। तो हमारी चेन बनकर आ जाएगी। अब उल्टे तरफ़ है तो एक सिलाई हमारी देखिए सीधे तरफ़ से हमने बना ली है। अब उल्टे तरफ़ से है, हमारी दूसरी सिलाई है और ये जो धागा है हमारा दूसरा वाला, इसको साथ के साथ दबाते हुए चलेंगे। यहाँ पे पहला फंदा उतारा, ये इस तरीके से इधर से भी उल्टा बनाना है। बना लिया है उल्टा, दस फंदे बना लिए हैं और एक दो दो फंदे बगैर बुने छोड़ दिए हैं और यहीं से वापस हो जाएँगे। वापस में जो बनाए हुए फंदे हैं उन फंदों को हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बना लेंगे।
ठीक है, सभी फंदों को बनाया, लास्ट का फंदा धागा पीछे किया और इसको सीधा बनाया इस तरीके से। अब हमारी दूसरी सिलाई है उल्टे तरफ़ से, फिर से पहला फंदा उतारेंगे और ठीक है, दो फंदे फिर से हम बगैर बुने छोड़ेंगे लास्ट में। दो फंदे फिर से छोड़ देंगे, पहले दो छोड़े थे और फिर दो छोड़ दिए और यहीं से हम वापस हो जाएँगे। वापस से जो बनाए हुए फंदे उनको बना लेंगे। ठीक है, बना लिए हैं। अब हमारे यहाँ पे दो बार में चार फंदे हमने छोड़ दिए बगैर बुने। अब जो डिज़ाइन डालेंगे ग्रीन वाला, तो यहाँ पे अब हम ग्रीन से बनाएँगे इस तरीके से और इस वाले धागे को थोड़ा खींच देंगे। फिर दो फंदे छोड़ देंगे बगैर बुने, तो दो चार छः, छः फंदे हमारे ग्रीन के हो गए, दो चार छः, छः फंदे हमारे रानी कलर से, दोनों से छः छः फंदे हो गए। अब यहीं से हम पलट लेंगे। दो फंदे हमने देखिए अभी भी छोड़े हैं पिंक वाला जो रानी कलर है इसके, और यहीं से हम जो बनाए हुए फंदे हैं उनको इस तरीके से बना लेंगे। लास्ट का फंदा धागा पीछे किया, सीधा बनाया। अब फिर उल्टे तरफ़ से इस वाले धागे को दबाएँगे और यहाँ पे इस तरीके से इसको बना लेंगे तो ये धागा हमारा दब जाएगा। देखिए फिर चार फंदे बनाए, दो फंदे ग्रीन वाले भी छोड़ दिए और यहीं से वापस हो जाएँगे। तो ग्रीन वाले फंदों को भी हम सभी फंदों को दो दो करके छोड़ लेते हैं। देखिएगा दो फंदे बचे हैं, इनको भी यहाँ पे बना लिया। अब हमारे सभी फंदे दो दो करके छोड़ दिए हमने। तीन हमारे रानी कलर से हैं, तीन जगह दो दो फंदे और तीन जगह ही दो दो फंदे हमारे ग्रीन कलर से हैं। तो छह फंदे ग्रीन के हो गए, छह रानी के, तो टोटल बारह फंदे हमारे छोड़ चुके हैं। अब सभी फंदे छूट गए हैं बगैर बुने करके। अब हम जो हमारे रानी कलर है इससे हम इस तरीके से सभी फंदों को यहाँ पे बनाएँगे। ठीक है, ये ग्रीन वाले फंदे हैं, इनको हमने बना लिया। अब बचे ये रानी कलर वाले, तो इनको भी हम इस तरीके से बना लेते हैं। एक साथ ही हमने सभी फंदों को बना लिया है इस तरीके से। अब सीधे तरफ आ गए हैं, तो सीधे तरफ से फिर से देखिए पहली सिलाई है दूसरी पत्ती की, फिर से पहली सिलाई को इसको पूरी को उल्टा उल्टा बना लेंगे, जैसे हमने ये यहाँ पे बनाई थी ये वाली, इसी तरीके से फिर से बना लेंगे। लास्ट का फंदा धागा पीछे किया, सीधा बनाया। अब एक सिलाई बना चुके हैं और एक ग्रीन वाले धागे को दबाएँगे।
जैसे हमने एक पत्ती को बनाना है, बाकी सभी पत्तियों को उसी तरीके से बनाना है। दो फंदे बगैर बुने फिर छोड़ेंगे और यहीं से वापस हो जाएँगे और जो बनाए हुए फंदे, उन्हीं फंदों को हम दोबारा से यहाँ पे बना लेंगे। तो इसमें भी हम, ठीक है, जैसे हमने पहले चार फंदे रानी कलर के बनाए थे और चार फंदे ग्रीन कलर से बन, ओ, सॉरी, छह फंदे हमारे ग्रीन से और छह रानी कलर से थे। इसी तरीके से इसमें भी हम बना लेते हैं। तो चार फंदे हमने छोड़ दिए हैं दो बार में। अब चार हमने यहाँ पे छोड़ दिए हैं। अब इधर हम लगाएँगे ग्रीन कलर को, क्योंकि अब हम बनाते हुए लाएँगे दो फंदे हम फिर छोड़ेंगे तो छह हो जाएँगे हमारे। ठीक। जैसे हमने पहली वाली पत्ती बनाई थी सेम उसी तरीके की देखिएगा, हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पे हमारे देखिएगा दो फंदे फिर से छोड़ेंगे, अब छह हो गए और छह ये हमारे ग्रीन वाले हो गए। अब इनको भी हम छोड़ लेंगे, फिर से उसी तरीके से बना देंगे सभी फंदों को। जो हमारे सभी फंदे छोड़ जाएँगे रानी कलर से हम एक साथ सभी फंदों को बना लेंगे। जैसे हमने पहली पत्ती आपको बना के बताई है, दूसरी भी से हम उसी तरीके से बना लेते हैं। तो जितना कैप हमारा बनेगा बार बार हम इसी तरीके से बनाते हुए इस कैप की चौड़ाई को बना लेंगे। तो यहाँ पे हमने देखिएगा कितनी पत्ती बनाई है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः पत्तियाँ बना ली हैं। अब हम ये सभी फंदों को यहाँ पे बंद करेंगे इस तरीके से, ये दो का एक दो का एक करते हुए सभी फंदों को बंद कर लेते हैं। कैप की चौड़ाई के हिसाब से हमें ये बनाना है। इस तरीके से देखिएगा, यहाँ पे हमने सभी फंदे बंद कर लिए और एक फंदा हमारा ये लास्ट का बचा है। तो इस तरीके से इसके अंदर से हम ये वाला धागा निकालेंगे और यहाँ पे इसको खींच के एक नोट लगा देंगे, जिससे अब ये धागा हमारा बंद हो चुका, खुलेगा नहीं। तो इस धागे को हम सुई में डाल लेते हैं। ये धागा हमने सुई के अंदर डाल लिया है। देखिए इस तरीके से इस कैप को हम ऐसे फोल्ड करेंगे इसको कि उल्टा जो है हमारा बाहर की साइड आएगा और जो सीधा है अंदर की साइड आएगा। और ये किनारा है हमारा जहाँ से हमने फंदे डाले थे इसको, और ये हमने जो फंदे बंद करें इस वाले किनारे को दोनों को यहाँ से पकड़ेंगे।
और देखिए इधर भी हमारा एक किनारा और ये वाला किनारा, दोनों किनारे को मिला के और ये हम इसमें सिलाई करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल से जुड़िएगा, जिससे आपको नई नई वीडियो देखने के लिए मिलती रहे और अपने कान्हा जी के लिए आप नई नई पोशाकें बनाते रहें घर पे ही। इस तरीके से देखिएगा। अब जो हमारा ये बीच का भाग है खुला हुआ, तो आप चाहें तो इसमें कोई पम पम वगैरह बना के लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हमारी ये कैप आएगी पाँच से छः नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए। अगर आपको ये थोड़ा भी लूज लगे तो इस तरीके से देखिएगा, सुई को निकाल के यहाँ पे सुई को धागे को लाना है इस तरीके से। और यहाँ पे पहले हम एक नोट लगाएंगे जिससे हमारा धागा खिंचे ना। और एक आपको ये तरीका देखिए, बहुत ही इजी तरीका है हम बता रहे हैं। अगर आपको आपकी कैप जो होती है ये लड्डू गोपाल जी के लिए यहाँ से ढीला ढीला आए तो इस तरीके से धागा निकाल के जितना आपको ये रखना है इसकी चौड़ाई को उस हिसाब से आप इसमें थोड़ा सा इसको खींच लीजिएगा हल्का हल्का। वैसे हमारी कैप बिल्कुल फिट है इस तरीके से, तो हमें देखिए इसमें ये ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से ये हमारी कैप देखिएगा यहाँ पर बन के थोड़ी ये इसलिए ढीला ढीला आएगा क्योंकि हमने पहला फंदा जो है किनारे का उतारा है, तो हमारा जो पहला फंदा होता है वो थोड़ा खुला खुला सा होता है, उतारने वाला फंदा सॉफ्ट सॉफ्ट होता है तो इसलिए वो थोड़ा खुलता है। इसलिए देखिए यहाँ पे अब हम एक सुई को वापस ले जाएंगे क्योंकि जो इधर का हमारा पोर्शन है ये देखिए ऊपर के साइड का खुला हुआ है, इसमें हम एक ग्रीन कलर का पॉम पॉम बनाएंगे और उसको इसके अंदर लगा के सिलेंगे, इसलिए हमने ऊपर वाले भाग को खुला रखा। तो ये हमारी इधर से देखिए सीधी कैप है। अब हम पॉम पॉम बना लेते हैं। देखिएगा इस तरीके से हमने यहाँ पे एक पॉम पॉम लगा के ये सिल दिया है। अंदर की साइड से इसको निकाला, दिखाते हैं आपको इस तरीके से, और यहाँ पे इसको हमने बाहर की साइड खुला खुला इस तरीके से सिल दिया है।
तो ये हमारा पम पम बन के यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो इस तरीके से कुछ कैप बनकर आएगी। तो देखिएगा कितनी प्यारी हमारी कैप बन के रेडी हो चुकी है। तो वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो देखिएगा ये हमारी ड्रेस है और ये कैप, तो दोनों चीज़ यहाँ पे बन के रेडी हो चुकी हैं। इस तरीके से पूरा सेट बन गया है। तो जैसे ही हम कान्हा जी को पूरा सेट बनाते हैं तो उसमें अलग से ही एक लुक आता है। तो इसलिए हम देखिए पूरा सेट आपको बना के दिखाया है। इसमें हमने यहाँ पे जो पत्तियाँ बनाई हैं वो रानी कलर से बनाई हैं। इसमें हमने यहाँ पे रानी कलर से जो बेस बनाया है वो पत्तियाँ हमने ग्रीन कलर से बनाई हैं। तो वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़िए। तो मिलते हैं।